हलो स्टुटन्स आम यहर्म गएश्टेचर तोड़े वी इसकस अबाऊट इसेश्साइश्साइश्स पैंट फ्री विश्टन नंबर तू क्या है अब इस वीडियो में देखने वाले है okay so in the given figure triangle odc यह triangle odc यह वाला triangle similar to triangle oba मतलब यह upër का एक triangle यह वाला triangle यह triangle यह जो triangle लीक्रहा है किये okay these triangles are similar to this triangle o ba यह triangles को similar दे करें ना पोश्चन में कहां देखें अगें अंगल B O C, अंगल B O C, मतलब यह वाला अंगल B O C, यह एंगल 125 डिग्री है, और अंगल C D O, यह वाला अंगल 70 डिग्री देखरें, क्या फैंड करना है, अंगल B O C, मतलब यह वाला है, यह एक अंगल find out करना है आपको, ओके, और D C O, यह वाला यह वाला यह अंगल find out करना है, यह आपकर डाटके यह वो, एंगल OAB, यह वाला एंगल, यह में तीन एंगल, फाइंड आउन करना है, ओके, आप सोलुशन देखेंगे, फिस्टर से फाइंड आउन करना है, उसको, अब देखो यहापन, हमको फर्स्ट से कुम सा है, बी, ओ, सि, यह इंगल पर देखो, यह यह एंगल यह एंगल्स ट्रेटलान में, गादे मिंस क्या होगा ये angles और क्या होगा 180 degree होगा By Straight Line पर मिस Linear Pair Angle पुन से ये Linear Pair Angle तो इसको ये सब्सक्राप ॥ा Linear Pair Angle क्या होथे 180 degree क्या होथे स्वाण मिस्पों find out करेंगे क्या होगा इन दी D1 figure we have इन दी D1 figure we have, यहाँ पर देखो angle DOC plus क्या होगा angle DOC is equal to 180 degree यहाँ पर अच्छी से देखो यह angle DOC angle DOC plus angle DOC angle BOC is equal to 180 degree, design क्या देगा यह हमारे linear pair angle है, कुण से? linear pair linear pair angles ओके, नाव पूट देखो DOC, DOC find out करना है, BOC हमको देखो रहे, शो क्या बगा यहाँ पर यहाँ पर देखो angle DOC हमको find out करना है plus angle BOC कितता है 125 degree 125 degree is equal to 180 degree, ओके? अब यह 125 को shift करो, तो क्या अब है आपकर angle यह DOC 180 degree यह इदर जाके plus कर माइनस 125 degree ओके, अब क्या हम देखो angle DOC angle DOC is equal to 180 degree माइनस 125 degree कितता होगा है, 55 degree कितता होगा है, 55 degree मतलब हमको फर्स्ट मिल गाया है angle DOC angle DOC is equal to कितता 55 degree यह 55 degree मिल रहा, ओके? again हमको क्या find out करना है, DCO यह हमारा फर्स्ट होगा है, यह आपर DOC find out कर दें now DCO देखो, यह D. C. O अब यह आपर देखो, यह angle हमको DOC, DOC यह angle कितता मिला है, यह आपर 55 degree यह आपर 55 degree मिला है angle DOC में यह angle 70 degree यह 55 degree मिला है तो remaining हमको यह triangles और यह angles find out करना होगा अब आपको जब दो angles हमको मिलते हैं तो by angle sum property से हम third angle find out कर सकते हो ओके तो क्या होगा next कुंसर triangle से int triangle d o c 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 we have क्या होगा by angle sum property by angle sum property by angle sum property of triangle by angle sum property of triangle all angles के addition हो जाएंगी तो क्या होगा यहापर angle sum property of triangle is equal to किता होगा 180 degree तो यह आपर दिखो कुंसा angle है अंगल d o c यह वाला है अंगल d o c यह वाला है अंगल o d c is equal to 180 degree अब अब जो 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 आएंगल मिलें उसकी वाले फुटब कर्लो दी ओ सिखी यह आपर d o c o d c किता है यहापर 70 degree इस इकोल तो यह किता होगा 180 degree ना इसको सावन को जो किता होगा यहापर 70 degree यहापर 70 degree and यह 50 degree किता होगा 125 degree 125 degree plus angle d c o is equal to 180 degree ना अगें इसको जो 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 किता होगा यहापर अंगल d c o अंगल d c o is equal to 180 degree यह दर आके minus o का plus का 125 degree ओके यहापर किता होगा अंगल d c o is equal to 180 degree minus 125 degree किता होगा 55 degree यह अंगल हमें किता मिला 55 degree ओके होगा यहापर जो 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 d c o अब अब क्या करना है यह एंगल A find out करना है यह एंगल A find out करना है यह एंगल B is equal to 70 degrees और यह एंगल D is equal to 70 degrees और यह एंगल D is equal to यह एंगल किता है 55 degrees तो इसका यह एंगल अब भी क्या मिलेगा 55 degrees मिलेगा यह एंगल समल किता मिलेगा क्योंकि यह आपर देखो यह ट्राइंगल G OC और ट्राइंगल OBA बोर्ट ट्राइंगल साथ सिमिलर जो ट्राइंगल सिमिलर होगे तो इसका यह एंगल क्या मिलेंगे अब यह आपर देखो यह 700 डिग्री है तो यह भी 70 डिग्री मिल जाएगा और यह 55 डिग्री है तो हमें यह 55 डिग्री तो हमें अगल A find out करना है O A B find out करना है ओके तो क्या होगा इफ अगर ट्राइंगल क्या है ट्राइंगल O D C O D C similar to triangle का है OBA यह similar है अभी का आपर देख रहें given में देख रहें ओके तो यह आपर क्या होगा अगर O D C therefore angle O D C is equal to angle O B A angle O B A is equal to कितना मिलेगा similarity degree मिलेगा similarly क्या आपर angle क्या होगा D C O यह जो हमें find out करना angle विसरी D C O is equal to O A B तो O A B B कितना मिलेदा हमें 55 degree यह यह angle कितना है 55 degree यह हमें 55 degree मिलेगा यह हमारा 3rd और यह तीनों हमें find out करना था यह तीनों हमें find out करना था कुनसा angle D O C angle D O C हमने यह आपर D O C यह आपर 55 degree यह आपर D C O यह तीनों हमें find out क्या है D C O and O A B O A B यह यह आपर हमने find out क्या है यह तो कहा होगा last में hence यहापर हमें क्या मिल रहा है angle D C O D C O is equal to 55 degree angle D O C D O C अगें 55 degree angle O A B यह तीनों हमें क्या मिल रहा है 55 degree ओके यह आपर हमाना first question खतम होता है तीनों आपर यह आपर find out कर लिए अगें नौ next question, question three अगेंस video में दो कि युद्गेंगे झाल झाल